आज के इस लेक्चर में हम यह समझेंगे किस तरह पढ़ाई की जाती है, पढ़ाई का टाइम टेबल क्या होता है, और डेली वर्ग करना क्या होता है, मैटड़ आफ स्टड़ी से मुराद पढ़ाई का टरीका है, मिसाल के तोर पर देखें कोई भी काम जब हम करते हैं, तो उसका एक खास तरीका होता है, सही तरह उसे करने का, फार एक्जेंपल, अगर आपने चाय ही बनानी है, तो उसको बनाने का तरीका होगा, अगर आप सही तरीके से सही परपोर्शन के साथ उसमें अलिमेंट्स डालेंगी, तो चाय मज़दार बनेंगी, और अगर आप एक जस्ट नार्मल तरीके से चाय बनाएंगे, तो वो च जाये बदमजा होगी, इसी तरह से जब स्टुएंट पढ़ते हैं, अगर उनको पढ़ने के मैथड का पता नहीं है, सही तरह से उनको पता नहीं के स्टडी किस तरह होती है, तो फिर वो कई दफा क्या करते हैं, अपनी स्टडी से उकता जाते हैं, और अपनी स्टडी से प पता नहीं होता तो आज रूसbenे स्टुडی करने जा रहेowers रहे हैं वो मैट Prose हम स्टुडit करते हैं सबसे पहले चीज याद रखें कि जब आपने स्टुडी करना है तो आप स्टुडिइन थी है आपको स्टुडी अगर टेबल चेर रख लें तो that's very good दूसरी यहां बात समय नहीं है आपने कि आप जब पढ़ने बैठते हैं या आप पढ़ाई करते हैं तो आपका पोस्चर करेक्ट होना चाहिए for example अगर आप लेट के पढ़ रहे हैं या आप ऐसे पढ़ रहे हैं जब आपको नीद आने वाली है तो फिर मुझे आप खुद बताएं कि आप कितना पढ़ सकेंगे यानि पढ़ाई करने के दुरान आपने एक्टिव होके बैठना है उसमें अगर टेबल चेर हो आप चार जानों होके भी बैठ सकते हैं जैसे आप रिलक्स फील करें लेकिन रिलक्स से मुराद ही हर्गिज नहीं कि आप लेट जाएं और आप जस्ट दस निट पढ़के तो आप सो जाएं तो अपने पोस्चर को आप एकुरेट रखें हैं और सबसे अहम बात कि जहां पे आपने स्टुडी की प्लेस बनानी है वह अन्डिस्टर्ब्ड हो यानि वहां पर सकून हो और आना जाना कम लोगों का ओúde हो और आप अपनी पढ़ाई के दुना डिस्टर्ब ना हो और तीन चीजों का अपने खिया है है नमबर एक आपने पढ़ाई की जगा डिसाइड करनी है और उस जगा में ख्यार रखें कि आप अपने पोस्चर में बैठें टेबल चेर रख लें तो बड़ी अची बात है अधर वाइस आप मैं जैसे कहा चार जानों भी बैठ सकते हैं जिसको आलती पालती मार के बैठना भी कहते हैं और मुझे जगा होगी जहां पढ़ेंगे वो अन्डिस्टर्ब हो कोशिश करें कि वहाँ पर आवाजों का शोर का आना जाना ना हो और लोगों का आना जाना ना हो दूसरा प्वाइट यह है कि स्पेंड एनफ टाइम अट डाट प्लेस कि जब आपने ने चाहेगा हम वहाँ जागे बैठें लेकिन आपने अपने आपको मुटिवेट करना है और आपने अपना ज्यादा टाइम वहाँ गुजारना है लाइक दो तिन घंटे तो डेली आप ज़रूर वहाँ गुजारें बैठें बुक्स के साथ बैठें किताबें कोलें कोई हो ये खास बात है कि आप टाइम ना जाया करें जिस्ट अपने टाइम टेबल बनाने में बार बार आप सोचें शाम मैं आदा घंटा ये पाढ़ लूँगा मैं 15 मिनट सी पाढ़ लूँगा 10 मिनट ये पाढ़ लूँगा या जब आप वहां टाइम गुजा रहें अपनी जगा आपर बैट कर तो फिर ये ख्याल करें कि वो जो टाइम आपर गुजर रहा है वो ज़्यादा स्टडी में गुजरे अक्सर बचे इस तरह करते हैं कि वो बार बार टाइम टेबल बनाते हैं टाइम टेबल के साथ ही खेलते रहते हैं कुछ अपनी प्लैंसलों को ये शार्प कर रहे होते हैं तो ये आपने खास ख्यार रखना है कि आपने टाइम टेबल बनाने में ही टाइम सारा जाया नहीं कर देना बलके आपने वुक्स खोलनी है और अपना टाइम जो वहाँ पर आप गुजार रहे हैं मैकसिमम अपने बुक्स के साथ और स्टड़ी के साथ टाइम गजारना है ये पहला पॉइंट था जी उसके बाद दूसरा अहम पॉइंट ये है कि आपने अपनी रोटीन में डेली वर्क लेगाना है जैसे ये आपने आपको बता दिया कि होता क्या है कि हम क्या करते हैं हम खियालात की दुनिया में रहते हैं और छiveness कहते हैं कि मैं इसे कारदेंगे हम कार राध पूरी पढ़े के परसों हम अचारा राध पढ़े जागे तो होता नहीं इस तरह को कि हम जवगी जो मुझूदा टाइम है उसमें बुक नहीं खोल के हम देख रहे होते हैं लहाजा हमेशे अपना प्लान बढ़ा रखें बिग सोचें लेकिन आपने स्टार्ट समाल से करना है और अभी से करना है यानि यह है थिंक बिग स्टार्ट समाल यानि आपने अभी सोचना है कि ठीक है मैं यह वाले तीन सौार खतम कर लूँ और विग थिंक का मतलब यह होता है कि सोचें इस तरह के मैंने सारी किताब खतम करनी है ऐस सून ऐस बासी बन लेकिन सिरफ थिंक बिग ही न करें साथ आपने स्टार्ट भी लेना है समाल से ये खास बात थी ये जेली वर्क में और साथ ही कि रूटीन बनाएं अब रूटीन क्या होती है रूटीन का मतलब ये है कि हम रूजाना एक खास लाइन पर चलते हैं लाइक सबो उठना फिर हमने बुरश करना है फिर हमने नमाज पढनी है और फिर उसके बाद नाष्टा फिर स्कूल फिर एड़स अरड़ा ये डेली के हमारे काम होते हैं इस रूटीन में आपने अपनी स्टडी को शामल कर लेना है जैसे आप खाना खाते हैं आप सोते हैं आप बुरश करते हैं पढ़ाई किसरा जो आप डेली काम करते हैं तो आप पढ़ाई को रूटीन में शामल कर लेंगे और जब आप उसको शामल करेंगे तो जाहरी बात है आप अभी मोटिवेट होंगे आप स्टडी करेंगे तो बाद में ये नहो कि ये थोड़ी दिन करके चार-पांच जिने कफ आप दो फ़फते मिन आप करें और उसके बाद आप छोड़ दे तो मेंटेन रखें अपनी इफर्ट्स पर आपने तो चीया है मैं अप ये शूरू किया है काम तो मैंने इस کو कंटीन्यु रखना है में इसके प्रेजर ऑनजी फार वर्क है ये खास point समझ लें कि होता क्या है कि हम क्यों अपनी उस place पर जाया time नहीं गुजार पाते और क्यों हम किताब खोलते हैं तो हमें नीदानी शुरू हो जाती है और क्यों हम अपनी पढ़ाई नहीं कर पाते क्या वज़ा है देखें वज़ा ये है कि आप अपनी अनर्जी को दूसरे कामों में यूज़ करते हैं लाइक friendship में यूज़ करते हैं बाहर जाना आना और दूसरे तीसरे काम बहुत ज़्यदा करते हैं तो उससे क्या होता है कि हमारी अनर्जी जाया हो जाती है फिर जब हम अपनी ठकी हुई आँखें लेकर किताब के सामने आते हैं तो हमारी आँखें में नीद आ जाती ठका हुआ दमाग लेकर जब हम अपनी किताब के सामने आते हैं तो हमारा दमाग किसी चीज़ को accept नहीं करता ठकी हुई बाडी लेकर जब हम correct posture में बैठ के पढ़ना शुरू करते हैं तो हम उस posture को maintain ही रख पाते हैं और हम जल्दी से लेटने की त्यारी शुरू कर देते हैं याद रखें अपनी energy को बचाएं बेजा घूमना फिरना बेजा अपनी energy को जाया करना उसको वहां से बचाएं और अपनी energy को पढ़ाई में यूटलाइज करें यह है प्रिजर्व energy फार वर्क अपनी पढ़ाई के लिए अपने काम के लिए अपने इनरजी को दूसरे कामों से बचाना है यानि कि जो बेकार काम है उन से बचाना है इसके बाद अगर आप को इंटरस्ट नहीं है स्टडी में किताबें समय में आपको नहीं आती हैं तो आप क्या करें कि लिसन केरफुली यूर टीचर फार इंक्रीजिंग इंटरस्ट इन यूर वर्क होता क्या है कि हम कलासरों बैठी होते हैं जो अपने टीचर को केरफुली और अटेंटिवली सुनते हैं इस इस दा रूल फार अ ब्रिलियंट सुड़न्ट लिसन यूर टीचर अटेंटिवली और केरफुली इससे आपकी पढ़ाई में आपको दिल्चस्टी पैदा होगी तो क्योंकि आप टीचर से सुनेंगे वो आपके बात बताएंगे आप सोचेंगे अच्छा ये इस तरह से है तो ये किस तरह से है Taylor आप इस तरह आपका इंटरस्ट बिल्ट होता है अपने टीचर को मेशा जवर से सुने डेली वर्क हो गया अब तीसरी चीज़ जो बड़ी हाम है वो यह है कि मोटिवेशन्स यानि आपके पास अगर पैटरोल नहीं है तो how can you run आपके पास अगर जजबा नहीं है तो how can you do anything जजबा बहुत जरूरी है आपके अंदर मोटिवेशन्स बहुत जरूरी है सारे काम करने के लिए study के लिए proper place बिनाने के लिए daily work के लिए routine में पढ़ाई को शामल करने के लिए अपनी efforts को maintain करने के लिए motivation बहुत जरूरी है यानि आपके अंदर जजबा हो जजबा कैसे पैदा होगा अभी खास बास समझे पहली चीजबा पैदा होने के हमाले से के think about your reward आप अपने इनाम को हासल करने की सोच रखें आप ये सोचें अब देखें ना किस तरह आपको मोटिवेट करेंगे किस तरह आपको आप अपड़ाई में engage करेंगे क्योंकि ये मुश्किल काम है तो किस तरह engage करेंगे कि हमेशा इनाम के बारे में सोचें सोचें मैं पास हूँगा मेरे इतने नमबर आएंगे मुझे शाबश मिलेगी मैं आगे बढ़ूँगा मैं जिन्दगी में आगे बढ़ूँगा मेरी लाइफ आराम से गुजरेगी मुझे ये इनाम मिलेगा मुझे ये इनाम मिलेगा तो हमेशा रिवार्ड को ठिंक करें क्योंकि कुराण पाक में बी अल्ला पाक की सुनाता है कि अल्ला पाक में जनत का जिकर किया है कि तुम्हे इनाम मिलेगा अगर तुम मुत्की होगे प्रेजगार होगे तुम्हें इनाम मिलेगा तो लहाज़ आप पढ़ाई जब करते हैं तो इनाम पर सोच रखें कि मुझे इनाम मिलेगा तुम मेनत करें यह आपकी मोटिवेशन है और दूसरी बार ट्राई टू बी स्पेरियर हमेशा अपने आपको दूसरों से आला रखने की कोशिश करें सफाई में, स्टडी में, बहेवियर में, परसनیलिटी में, ड्रेस में हर तरह से अपने आपको दूसरों से स्पेरियर बनाने कोशिश करें और कोशिश करें कि अपने अखलाक में अपनी बादचीत में अपने ख्यालात में ट्राइ टू बी स्पिरियर ये आपकी मोटिवेशन्स है और जो आज के पूरी लेक्शर का एक काले आपके थीम है और मरकजी नक्ता है वो ये है कि प्रे अल्ला पाक फार सक्सेस याद रखे हम जो भी स्टडी करते हैं पढ़ते हैं में बाद करते हैं तो परे अल्ला पाक फार सक्सेस अपनी काम्याबी के लाद पाक से दुआ करें ये तीन मोटिवेशन्स है याद रखें इनाम पर नजर अपने आपको बेछ रखें आपको बेछ़तर रखने की कोशिच दूसरों स और अल्ला पाक से अपनी काम्यावी की दौा ये आपकी तीन मोटिवेशन्स हैं जो आपको स्टडी में पर्फेक्ट बना देंगी ये है जी आपका मैथड आफ स्टडी ये है आपका जबरदस तरीका पढ़ने का अगर आप इन चीज़ों को समझ जाते हैं और थोड़ा बहुत अमल शुरू कर देते हैं तो बलीव मी के आप लोग अपनी पढ़ाई को पर्फेक्ट तरीके से करेंगे आपकी स्टडी असान भी हो जाएगी आपके लिए और आपकी जो तमाम मुश्किलात है वो दूर भी हो जाएगी आप पास भी होंगे और जिन्दगी में आप कामियाब भी होंगे विश्यो गुटलागा